G I S के URBAN PLANNING में जो एप्लीकेशंस हो सकते हैं आज उनके बारे में हम बात करेंगे। G I S काफ़ी सारी जगह में URBAN PLANNING की एम्प्लॉय हो सकता है। इसमें जो रास्टर है और वेक्टर दोनों डेटाबेस स्ट्रक्चर्स हैं, दोनों में ही इसका यूज होगा। साथ में simple as well as complex दोनों ही एनालिटिकल मेथड्स में ये यूज होगा, जैसे कि मास्टर प्लानिंग एप्लीकेशंस है और आदि, जो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो बात शुरू करते हैं एरिया मॉनिटरिंग से। बोथ सेक्टरल और इंटीग्रल बेसिस पे रीजनल पोटेंशियल और फिजिबिलिटी एनालिसिस, साथ में साइट सिलेक्शन स्टडीज, यहाँ ये यूज होगा। इसके अलावा वो स्टडीज जहां पर आपको प्लान के ऑल्टरनेटिव्स बताने पड़ते हैं, फ्लेक्सिबल डिजाइन चाहिए आपको या ऑप्टिमाइज्ड डिजाइन चाहिए, या ऐसे एवोल्यूशन टूल जो G I S को मतलब एक हेल्प करे कि आप एक डोमिनेंट पोजीशन बना सकें डेवलपमेंट प्रोसेस की। इसके अलावा जो स्पेशल प्लान्स हैं उनके डॉक्यूमेंटेशन के लिए और उनके अप्रूवल के लिए, क्योंकि अल्टीमेटली आपको डेवलपमेंट करना है, बिल्डिंग बनानी है और इंस्टॉलेशन के परमिट्स डिक्लेयर करने हैं, वहां इसका यूज होगा। इसके अलावा लैंड Management और लैंड यूज प्लानिंग, इन दोनों में आपके ये यूज होगा। साथ में इंटरप्रिटेशन और formulation of the land use policy, land use policy की आ, को बनाने और इसको इंटरप्रेट करने में, समझने में इसका उपयोग होगा। जैसे कोई मॉडलिंग अप्रोच आप इसके लिए लगा सकते हैं। इसके अलावा आपके आउटपुट यदि आप मैप में शो करना चाहते हैं, लैंड यूज चेंजेस करना चाहते हैं, या फिर आप उसको किसी और तरीके से स्टैटिस्टिक्स, ग्राफ और टेबल्स के यूज में दिखाना के रूप में दिखाना चाहते हैं, तो तो भी आ, किसी स्पेसिफाइड स्पेशल यूनिट्स में आप इसको दिखा सकते हैं। इसमें क्या होगा कि ये जो आउटपुट आप दिखाएंगे डिफरेंट डिफरेंट तरीके से, वहां पर लैंड यूज पे जो इम्प्लीकेशंस हो सकते हैं, जो आधारभूत चीजें उसमें इफेक्ट कर सकती हैं, उसके बारे में पता लगेगा। इसके अलावा जो लैंड यूज चेंजेस हैं, अगर उसका प्रेडिक्शन हम ठीक से कर सकें G I S based, तो हम G I S based impact assessment भी कर सकते हैं।
साथ में जी I S जो है वो एनवायरमेंटल प्लानिंग और assessment over the years, recent years and duration in certain duration of the years यहाँ पर आप कर सकते हैं। जैसे जहाँ पर आपके पास स्पेशल डेटा और उसके एट्रीब्यूट, उसका जो मेटा डेटा वो अवेलेबल हो एनवायरमेंटल प्लानिंग में, वहाँ पर आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और इसमें क्या है कि जो प्लानिंग टास्क टास्क है इसमें जी I S एक बहुत एफिशिएंट इंस्ट्रूमेंट या टूल की तरह काम करता है। अब जब नेचुरल और कल्चरल रिसोर्स इन्वेंट्री की बात हो रही है, वहां पर जी I S का रोल आएगा कैसे? कंटेमिनेशन जो सोर्स है, जहां पर एनवायरमेंटल कंस्ट्रेंट्स हैं, जहां पर आपको उस जगह के बारे में पता करना होता है, सिलेक्शन करना पड़ता है जहां पर सीवेज वेस्ट हो, उन सब के लिए भी जी I S बहुत उपयोगी है। और उसके अलावा कि जब आप वेस्ट की बात करेंगे तो उसका ट्रीटमेंट भी करेंगे, तो ट्रीटमेंट टेक्निक कहाँ कैसे, जहाँ पर सॉइल क्या ऐसी है, टोपोग्राफी क्या है, लैंड यूज फैक्टर्स क्या है, इन सब को मिला के बायोलॉजिकल, केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज को देख के आप कहाँ कहाँ ट्रीटमेंट की टेक्निक आप एम्प्लॉय कर सकते हैं वो भी बता सकते हैं आप यहाँ पर। एक और एग्जाम्पल है जी I S का, वेटलैंड एप्लीकेशंस। वेटलैंड जब आज के ज़माने में, क्योंकि कई जगह हमने देखा कि वेटलैंड नहीं होने के कारण या फिर जो वेटलैंड है वो अनएम्प्लॉयड होने के कारण उसका ठीक से हमने इस्तेमाल नहीं किया, इसीलिए बहुत दिक्कतें आई। तो एनवायरमेंटल इश्यूज तो है ही हैं, लेकिन वेटलैंड क्या है वो हर जगह पाया जाता है, चाहे आप शहर जाएं चाहे आप गांव में जाएं। तो जो जी I S और Remote Sensing टेक्नोलॉजी है ये आपको वेटलैंड का जनरल नेचर बताते हैं। और जहां तक आप रीजनल इन्वेंट्री सैटेलाइट या हाई अल्टीट्यूड इमेज की बात करें तो ये आपको जो डेटा एनालिसिस है उसके लिए बहुत वैल्यूएबल रिसोर्स प्रोवाइड करता है। जैसे अगर एग्जांपल देखें तो यहाँ पर आप डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं एक एरिया को, सेटलमेंट्स है, इंडस्ट्रीज है। यहाँ देखें आप अलग अलग ग्रीन एरियाज, ब्राउन एरियाज अलग अलग यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। साथ में इन दोनों को क्लब क्लब करके भी आप ये एरिया दिखा सकते हैं कहाँ कहाँ क्या क्या एस्पेक्ट्स हैं। तो शुक्रिया, धन्यवाद आप सब।